तो अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि D नाम के जातक एवं M नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। दोस्तों, इस नाम के दोनों लोगों की दुनिया एकदम अलग होती है। इन दोनों के बीच में अंतर बहुत ज़्यादा मजबूत होता है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक व्यक्तिगत रूप से या व्यावसायिक रूप से एकदम भिन्न दृष्टिकोण वाले होते हैं एवं इस कारण से कभी-कभी इन दोनों के बीच में कुछ अनुकूलता की कमी हो जाती है। मित्रों, D नाम के जातक बहुत ज़्यादा शांत होते हैं एवं इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा गंभीर होते हैं। लेकिन यदि M नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा अभिमानी होता है एवं अभिमानी स्वभाव होने के कारण कभी-कभी इन दोनों को अपने आपसी संबंध में परेशानी का सामना करना होता है। मित्रों, D नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा कोमल होता है। इस नाम के जातक विशिष्ट लोग होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में बहुत ज़्यादा मेहनती, बहुत ज़्यादा परिश्रमी होते हैं। मित्रों, इस नाम के लोगों के भीतर बहुत ज़्यादा भावनाएं होती है एवं इन लोगों का आचरण बहुत ज़्यादा सभ्य होता है। दोस्तों, इस नाम के जातक अपने जीवन में सफल होने के लिए, अपने जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करते हैं एवं इस नाम के जातक अपने दाम्पत्य जीवन में अपने जीवन साथी के प्रति बहुत ज़्यादा वफादार होते हैं। लेकिन यदि M नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के लोगों को हमेशा अपने जीवन में सुर्खियों में बने रहना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। मित्रों, इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा निष्ठावान एवं उदार होते हैं एवं इन लोगों के भीतर करुणा का मार्ग बहुत ज़्यादा होता है एवं M नाम के जातक बहुत ज़्यादा साहसी एवं कामुक होते हैं। मित्रों, M नाम के जातक अपने जीवन में हर चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा अभिमानी एवं जुनूनी होते हैं एवं इस कारण से इन दोनों को अपने जीवन में कुछ परेशानी का सामना करना होता है। मित्रों, D नाम के जातक एवं M नाम के जातक इस नाम के लोगों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर।
यदि इनके वैवाहिक जीवन, इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।